बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मेरा नाम है फ़ातिमा और आप देख रहे हैं FM's Bawarchi Khana. दोस्तों, bannu का beef Pulao तो सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद होता है और मुझे काफ़ी टाइम से इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप हमें bannu beef Pulao की recipe दें और Bakra Eid भी आने वाली है, तो मैंने सोचा इससे अच्छा मौका तो कोई हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी bannu Pulao की recipe. Guys, Malang Jan beef Pulao Islamabad का फेमस Pulao है और लोग दूर दूर एरिया से यहाँ पे आके इसे खाना पसंद करते हैं। मैंने सोचा कि बजाय आप बाहर जाएं, रेस्टोरेंट में जाके खाएं, क्यों ना इसे आप घर में बना सकें और इस Bakra Eid पर आप इसे बना के अपने प्यारों को भी खिलाएं, ख़ुद भी खाएं और ईद के मज़े दोबाला करें। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने प्रेशर कुकर के अंदर 1 किलो गाय का गोश्त लेना है, यानी कि beef का मीट। इसे आपने अच्छे से शामिल कर देना है धो के। यहाँ पे अगर आप चाहें तो आप हड्डी वाला गोश्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे गोल बोटी का लिया है। फिर इसमें एक अदद प्याज मैंने लिया, उसको 4 कट लगाए, शामिल कर दिया। 20 से 25 इसमें लहसुन के जवे जाएंगे और चंद इसमें जाएंगे खड़े मसाले, जिसमें मैंने सबसे पहले यहाँ पे लिए हैं 2 अदद तेज़पत्ते, 1 टेबलस्पून साबित ज़ीरा, 4 अदद लौंग, साथ ही मैंने इसमें लिया है 1 चम्मच भर के काली मिर्चों का, ये साबित काली मिर्चें हैं, 1 अदद काली मोटी इलायची, 2 अदद दालचीनी के टुकड़े, 1 टेबलस्पून आपने साबित धनिया लेना है और साथ ही आपने 1 टेबलस्पून इसमें नमक का शामिल करना है। ये सारे मसाले आपने डाल देने हैं कुकर के अंदर। अब इसमें आपने डालना है पानी। गाइस, मैंने यहाँ पे 7 ग्लास पानी के डाले हैं, क्योंकि जो गोश्त होता है वो भी अपना पानी रिलीज़ करता है, छोड़ता है और फिर इसमें पानी की मिकदार ज़्यादा हो जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे 7 ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है। ये 1 किलो चावलों की recipe मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें आधा किलो गोश्त भी डाल सकते हैं, लेकिन जो असल में bannu का beef Pulao होता है उसके अंदर गोश्त की क्वान्टिटी ज़्यादा होती है। तो अब आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर पानी डाला, फिर इसमें 2 से 3 चम्मच मैंने cooking ऑयल डाल दिया है इसके अंदर। ये सारी चीज़ें प्रेशर कुकर में डालने के बाद आपने इसे एक दफ़ा मिक्स कर लेना है। जब आप इसे मिक्स कर लें फिर आपने प्रेशर कुकर के ऊपर ढकना लगाना है और सीटी लगा देनी है। गोश्त को आपने 15 से 20 मिनट के लिए सीटी देनी है। मैंने सिर्फ 15 मिनट के लिए सीटी दी थी। 15 मिनट में बहुत अच्छे से ये गल चुका था। गाइस, जब सीटी बोलना स्टार्ट होगी ना, उस वक्त से आपने टाइम को नोट कर लेना है और फिर आपने तकरीबन 15 मिनट के लिए सीटी को बोलने देना है। 15 मिनट के बाद आपने चूल्हा बंद करना है। बंद करने के बाद थोड़ा आपने वेट करना है ताकि जितनी भी भाप है, स्टीम है, वो सारी निकल जाए कुकर के अंदर से और फिर आपने कुकर को खोलना है। मीनवाइल जब तक सीटी आ रही है गोश्त को, हम यहाँ पे मसाला रेडी कर लेंगे Pulao का। सबसे पहले आपने एक बड़ा पतीला लेना है, क्योंकि 1 किलो चावल है तो बड़ा पतीला आपको चाहिए होगा। इसमें आपने 1 कप के करीब cooking ऑयल शामिल करना है और 5 अदद बारीक कटे हुए आपने प्याज डालने हैं।
प्याज को आपने इतना कुक करना है कि ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये आप देख सकते हैं 15 मिनट हो चुके हैं सीटी को आए हुए और ये मैंने खोल दिया है कुकर। आप देख सकते हैं गोश्त अच्छे से प्रॉपरली गल चुका है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज भी सुनहरा होना स्टार्ट हो चुका है। तो प्याज को आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब आपने इस स्टेज पे क्या करना है, आपने इसमें शामिल करना है आधा ग्लास पानी का। पानी डालना है और इसके ऊपर आपने ढक्कन रख देना है और चम्मच हल्के से आपने इसमें चलाना है ताकि प्याज का कलर जो है वो निकल आए। ये आप देख सकते हैं बहुत थोड़ा आपने कलर निकालना है, बहुत ज़्यादा आपने प्याज़ों को काला कलर नहीं देना है, ठीक है, ताकि ज़्यादा कलर निकले। बिल्कुल हल्का सा कलर आपने निकालना है। फिर आपने इसके अंदर 2 चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करना है। आप ताज़ा कुटा हुआ अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। अदरक लहसुन डालने के बाद आपने इसको मिक्स करना है, 1 से 2 मिनट पकाना है। 1 से 2 मिनट पकाने के बाद आपने इसके अंदर गोश्त डाल देना है जिसको आपने सीटी दी थी। और गोश्त के साथ जितने भी हमने खड़े मसाले डाले थे उन सारे मसालों को भी हमने यहाँ पे डाल देना है। कोई भी चीज़ आपने यहाँ पे ज़ाया नहीं करनी। आप देख सकते हैं गोश्त और खड़े मसाले मैंने डाल दिए। अब मैं अच्छे से गोश्त को फ्राई कर लूँगी तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। तो गाइस आप देख सकते हैं गोश्त अच्छे से भुन चुका है। यहाँ पे मैं इसमें शामिल करूँगी 5 अदद टमाटर। मैंने यहाँ पे 5 टमाटर लिए थे और 3 अदद सब्ज़ मिर्चें ली थी, उनको बारीक बारीक कट किया, वो इसमें शामिल कर दिया। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही आधा ग्लास पानी डालेंगे ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। सो गाइस टमाटर और हरी मिर्चें डालने के बाद मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने 5 छोटी चम्मच नमक के डाले हैं क्योंकि 4 ग्लास चावल हैं तो उस हिसाब से हमने डालने हैं। 2.5 छोटी चम्मच मैंने इसके अंदर पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर डाला है, यानी कि 2.5 टीस्पून। 1 टीस्पून 1 छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्चें, हाफ टी स्पून आधी छोटी चम्मच काली मिर्च। ये सब चीज़ें डालने के बाद आपने 1 छोटी चम्मच साबित ज़ीरा, 1 छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालना है इसमें। और ये सारे मसाले डाल के आपने इसको मिक्स करना है। अब आपने टमाटरों को गोश्त के साथ अच्छे से भून लेना है। जितना अच्छा आप यहाँ पे गोश्त को भूनेंगे, फ्राई करेंगे, उतना ही जायका आएगा आपके bannu beef Pulao के अंदर। तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए मैंने भूना है इसे और बहुत अच्छे से भुनाई हो चुकी है और बहुत ही अच्छा कलर निकल के आया है। ऑयल इसने छोड़ दिया है। इस स्टेज पे हम इसमें शामिल करेंगे यखनी। जो गोश्त की यखनी हमने बनाई थी ना, 7 ग्लास पानी डाला था उसमें, वही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। और गोश्त ने भी पानी रिलीज़ किया था।
सो गाइज़, यहाँ पे मैं आपको बताती चलूँ कि 4 ग्लास चावल हैं मेरे पास। 4 ग्लास चावल के हिसाब से इसमें आपने 6 ग्लास यखनी के डालने हैं और 1 ग्लास मैंने इसके ऊपर एक्स्ट्रा डाला है ताकि इसे कुक होने में, बॉयल आने में पानी में टाइम लगेगा तो पानी थोड़ा सा एवेपोरेट भी होगा। तो टोटल मैंने इसके अंदर 4 ग्लास चावल के अंदर तकरीबन 7 ग्लास यखनी शामिल की है। जिस ग्लास से आपने चावलों को नापा है उसी ग्लास से आपने यखनी को भी नाप के इसमें शामिल करना है। तो 7 ग्लास मैंने यखनी डाल दी है। यखनी डाल के मिक्स किया है, कवर कर दिया है और इसे इतना पकाना है कि यखनी में बॉयल आना स्टार्ट हो जाए। इस Pulao की सबसे ख़ास बात यह है कि ये यखनी के अंदर ही पकता है, पानी के अंदर नहीं इसे बनाया जाता, क्योंकि यखनी के अंदर जो जायका होता है वो सारे Pulao में आता है, तभी वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो जब यखनी में बॉयल आ गया तो मैंने इसके अंदर 1 किलो चावल डाल दिए। चावलों को मैंने तकरीबन 30 मिनट के लिए भिगो के रखा हुआ था। अब तेज़ आंच पे आपने इसे पकाना है ताकि यखनी का जितना भी पानी है वो सारा ड्राई हो जाए। जब इसमें बहुत थोड़ा सा पानी बाकी रह जाएगा तो हम चावलों को दम दे देंगे। ये आप देख सकते हैं। और चम्मच आपने इस तरीके से चलाना है साइड से, बीच में से आपने चम्मच नहीं चलाना चावलों में, अदरवाइज़ चावल टूट भी सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं चूल्हे की आंच को मैंने बहुत हल्का कर दिया है, दम की आंच रखनी है आपने। उसके ऊपर मैंने तवा रखा, तवा के ऊपर मैंने यहाँ पे पतीला रख दिया है और पतीला रखने के बाद मैंने यहाँ पे गीला करके दस्तरखान रख दिया है इसके ऊपर। और उसके बाद आपने इसको ढक्कन लगा देना है, कवर करके आपने इसको तकरीबन 15 मिनट के लिए दम दे देना है। 15 मिनट के बाद आपने ढक्कन उठाना है। चावलों को हल्के हाथ से आपने मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा चम्मच नहीं चलाना अगेन। तो जितनी भी आपको मैंने टिप्स बताई हैं उन टिप्स को आपने फॉलो लाजमी करना है। इंशाल्लाह आपका bannu beef Pulao बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होगा। गाइस, ये इतना मुश्किल नहीं होता है, आसानी से घर में बन के रेडी हो जाता है। बहुत सिंपल सी recipe है। मैंने कोशिश की कि आप लोगों के साथ हर चीज़ डिटेल में शेयर की जाए। वीडियो थोड़ी सी लंबी है, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगेगी और जितनी भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको बताई हैं उनको फॉलो कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं मज़ेदार bannu beef Pulao बन के रेडी हो चुका है। मैं इसे सर्व करके दिखाऊंगी। खिले खिले चावल बने हैं हमारे और ये बहुत ही टेस्टी था खाने में भी। तो ये आप देख सकते हैं, मैं इसे सर्व करती हूँ और आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। जब तक मैं चावलों को सर्व करती हूँ, अगर आप चैनल पे न्यू है, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। सो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मज़ेदार malang Jan bannu beef Pulao बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। आपने इस recipe को घर में ट्राई करना है। गोश्त बहुत अच्छे से गल चुका था और ट्राई करने के बाद मुझे फीडबैक देना है कि आपको आज की recipe कैसी लगी और आप recipe की पिक्चर्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं on my Instagram account which is FM's Bawarchi Khana. Video अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर, कॉमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching. Take care. अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।